केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि नीट यूजी काउंसलिंग स्थगित होने की खबर गलत है। चूंकि काउंसलिंग की कोई आधिकारिक डेट जारी नहीं की गई थी, ऐसे में ये नहीं कहा जा सकता कि काउंसलिंग स्थगित की गई है। 11 जून को सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाकर नीट काउंसलिंग पर रोक लगाने की मांग की गई थी। जस्टिस विक्रम नाथ और जस्टिस असदुद्दीन ने सुनवाई के बाद काउंसलिंग पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। इसके बाद 20 जून को एक और याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस विक्रम नाथ की बेंच ने नीट काउंसलिंग पर रोक लगाने से दोबारा इनकार किया था। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए ने 4 जून को नीट यूजी का रिजल्ट घोषित किया था। 67 टॉपर्स सहित कुल 13.16 लाख स्टूडेंट्स ने मेडिकल की प्रवेश परीक्षा पास की। फिर ग्रेस मार्क्स पाने वाले 1563 कैंडिडेट्स का 23 जून को री एग्जाम कराया गया। संशोधित रिजल्ट जारी होने के नीट यूजी टॉपरों की संख्या 67 से घटकर 61 हो गई है। नीट पेपर लीक, परीक्षा में हुई गड़बड़ियों और ग्रेस मार्क्स के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई सभी 26 याचिकाओं पर 8 जुलाई को सुनवाई होगी। इसमें से 22 याचिकाएं स्टूडेंट्स, टीचर्स, कोचिंग इंस्टीट्यूट और वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से दायर की गई हैं। वहीं फोर याचिकाएं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से दायर हुई हैं। एनटीए ने 6 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हल्फनामे के जरिए कहा है कि फिजिक्स के एक सवाल के जवाब में बदलाव होने से कैंडिडेट्स का नुकसान नहीं हुआ है। दरअसल इस सवाल का जवाब पुरानी और नई एनसीईआरटी के हिसाब से अलग अलग था। आंसर की में बदलाव किया गया और उन सभी कैंडिडेट्स को बोनस मार्क्स दिए गए जिन्होंने ये सवाल अटेम्प्ट किया था। स्टूडेंट्स ने कोर्ट में आंसर की बदलने की वजह से नुकसान होने को लेकर याचिका दायर की थी। एनटीए ने कहा है कि एग्जाम से पहले जारी की गए इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में पहले ही ये बताया गया था कि अगर किसी सवाल के दो सही जवाब हों तो प्लस फोर बोनस मार्क्स सिर्फ उन कैंडिडेट्स को मिलेंगे जिन्होंने सही जवाब चुना हो। एनटीए पर एक ही सेंटर से सिक्स टॉपर्स होने और 61 कैंडिडेट्स के 720 मार्क्स हासिल करने को लेकर भी सवाल किए गए थे। इस पर 6 जुलाई को दाखिल एफिडेविट में एनटीए ने कोर्ट में कहा कि कुछ कैंडिडेट्स ने कहा कि टॉप 100 कैंडिडेट्स के रिजल्ट के एनालिसिस से ये पता चला कि ये टॉपर्स 56 शहरों में 95 अलग अलग सेंटर्स से हैं। एनटीए ने कहा कि कोविड महामारी के दौरान सिलेबस कम किया गया था, इसका स्टूडेंट्स को फायदा हुआ और 61 कैंडिडेट्स ने परफेक्ट स्कोर किया। री नीट के खिलाफ गुजरात के 56 स्टूडेंट्स ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की है। स्टूडेंट्स का कहना है कि ज्यादातर ने दो साल की कड़ी मेहनत और 100 परसेंट लगन के साथ एग्जाम दिया था। ऐसे में दोबारा नीट एग्जाम कराना स्टूडेंट्स के हित में नहीं है। ये आर्टिकल 14 और 21 ए के तहत उनके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है।